कि यह गाईज वासाप हेलो फ्रेंट्स दिस इस शोभम मिश्रा एंड वी आर डिसकसिंग इन्वार्मेंट अनिकोलोजी तो हम लोग इन्वार्मेंट अनिकोलोजी प्रेवरन परिस्तेती का पोर्शन कर रहे हैं अगर आप हमारी चैनल पर नए है तो इसे लाइक करिए और अगर आप को इन्वार्मेंट किसी भी एक्जामेनेशन के लिए पढ़ना है चोटे एक्जामेनेशन से लेकर और बड़े एक्जामेनेशन तक तो यहाँ पर पूरा कवरेज आपका कराने की कोशिश कराई जा रही है उसके साथ प्रिविएस एर कोशन किसी भी प क्लाइमेटक चेंज आपको दिख रहा होगा उसके साथ हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं के क्लाइमेट चेंज अ कि एक जल्वाई परिवरतन और ग्लोबल वब्रमिंग ठीक मैं जल्वाई परिवरतन और indicator क्या है, जिससे यह पता चलता है कि अब climatic change हो रहा है, उसके क्या-क्या reasons है, क्यों climatic change हो रहा है, फिर और भी इसमें further topics हम लोग जानेंगे, कि वर्ल्ड में क्या-क्या effect पढ़ रहा है, इंडिया में क्या-क्या rules है, regulations है, क्या impact है, तो समझते हैं, सामानिता climate होता क्या है, आ एक blank page लेकर start करते हैं, climate के बारे में जानना, climate को बोलते हैं, जलवाई हो, यह weather यानि कि मौसम से अलग होता है, weather जो होता है, यह localite है, local cut बारे में बताता है, यानि कि आप जिस city में है, वहाँ पर आजकल मौसम कैसा रह रहा है, यह बताएगा आपका weather, और आप जिस अस्थान पर रह रह रहा है, उस अस्थान पर अमूमन, ठीक है, वर्षों वर्षों तक मौसम की क्या प्रक्रिया है, वह बताएगा आपका climate, जैसे किसी भी specific area में, एक लंबे काल के दोरान, यानि कि for long duration, लगभग 30 साल, लगभग 30 years को उसको मानते हैं, ठीक है, मौसमी दसाएं कैसी है, औस वर्षा कैसी है, यह सब कुछ मिला दिया जाए, तो उस अस्थान का कहलाएगा climate, या फिर जलवायु के अंतरगत क्या आएगा temperature, यह points देखेगा, temperature यानि कि तापमान, आर्दत्ता यानि कि humidity, ठीक है, फिर आएगा आपका atmospheric pressure, 80, PR में लिख रहा हूँ, इसके साथ साथ, wind कैसी है, पवन, वर्षा, रेनफॉल, और, मेट्रो, लोजिकल एलिमेंट्स, यानि कि मौसमी, तत्त, अगर इन सभी को मिला दिया जाए, temperature, humidity, atmospheric pressure, wind, रेनफॉल, मेट्रोलोजिकल एलिमेंट्स, यानि कि तापमान, आर्दता, वायुदा, पवन, वर्षण, तथा मौसमी तत्तों को मिला दिया जाए, तो उस एक स्थान का climate कहलाता है, ठीक है, जलवायू, कहलाता है, अब आता है climate change, दूसरा topic है यहाँ पर climate change, हम लोग उसके विश्यम में देखते हैं, इन topics को मैं यहाँ पर delete कर रहा हूँ, ने topic को लिख रहा हूँ, आ जाए, दूसरा topic है हम लोग का, climate change, जलवायू, परिवर्तन, जलवायू परिवर्तन क्या होता है, कि अब किसी लंबे समय तक, मैंने कहा कि 30 साल का लगभग समय लेते हैं, climate word जहां यूज किया जता है, लगभग 30 साल का, तो किसी लंबे समय में किसी अस्थान विशेश या वैश्विक अस्तर पर दोनों जगां को लेंगे अगर जलवायू दशाओं में परिवर्तन हो गया, यानि कि वहां का rainfall परभावित हो गया, वहां की wind speed परभावित हो गई, वहां पर जो आर्दरता है वो परभावित हो रही है, या अन्य जो metrological elements है, वो किसी तरह से परभावित हो रहे हैं, जिससे जहां पर आपका गर्मी पढ़ता था, वहां पर आपकी बारिश होने लगी, जहां पर बारिश होती थी, वहां पर आपका जाड़े जैसी स्थिति है, तो यह अगर एक लंबे समय तक चलता है, यानि कि 30 साल का span बिलकुल इस change में चलता है, तो कहेंगे कि climatic change हो रहा है, ठीक है, अब मौसम और बायू में अंतर समझते हैं, जो मैंने यहां पर वेदर और वो लिखा था, देखिए, यहां पर एक difference देखेंगे, एक climate लिख लिजी और एक लिख लिजी आप, वेदर, ओकी, देखेंगे मौसम क्या करता है, जल्दी बदलता है, सुबह ऐसा है, शाम में ऐसा हो गया, इसे देर तक, 30 साल, 2 साल, 5 साल, 10 साल, देर तक हैनी कि 30 साल क्या सपस, बदलता है, फिर उसके बाद देखेंगे, मौसम एक छणी कवस्ता है, और यह क्या है, दीर कालिक, यानि कि एक तरह से आप देखेंगे कि जलवायू के अंदर में आपका विदर आएगा, climate के अंदर में व छोटा difference है, जो कभी कवार हम लोग बोलने में गलती करते हैं, तो हम लोग यह भी पढ़ लिये, अब हम लोग तीसरा टापिक पर आते हैं, तीसरा टापिक क्या है, कि जलवायू को नियंत्रित या प्रभावित कौन करता है, तो जो प्रभावित करता है, उसको याद करने का एक तरीका है, landforms, landforms वर्ड से आप जलवायू को प्रभावित करने वाले factors को समझ सकते हैं, एक चीज़ और बता देना चाहता हूं, कि UPSC हिंदी की ये free initiative है, environment and ecology का portion, इसके पहले मैंने, शुबह मिश्रा ने, general science का portion लिया है, आप जाकर के playlist में उसे सर्च कर सकते हैं, उसके अलावा, आपको किसी भी तरह की test series या अन्य चीज़ें join करनी हो, तो आप जाकर description box में देख लीजे, उसमें related numbers और queries के लिए समाधान करने वाले कुछ email id गिवन है, आप उस पर phone call करके पूछ लीजे, और आपकी जितनी भी चिंताएं हैं, जो भी समस्याएं हैं, वो आपकी solve कर दी जाएंगी, उसके साथ साथ एक बात और अगर आपको ये lecture series अच्छी लगती है, या फिर खराब लगती है, या फिर average लगती है, आप अपने comments को जरूर यहां पर पिन करिए, जरूर यहां पर drop करिए, जिससे हम लोग अपने अंदर improvement कर पाएं, आपके according हम लोग courses प्रिपेर कर पाएं, तो चलिए चलते हैं, landforms के बारे में जानते हैं, जो कि जल्वाई को प्रभावित करता है, तो ध्यान से देखेंगे, L से होता है latitude, मतलब अक्षांस, A से होता है altitude, उचाई, N से होता है आपका, nearness from sea, समुद्र से, दूरी या नज़दी की, D से होता है आपका direction of wind, F से होता है आपका forest, O से होता है आपका oceanic, currents, यानि की समुद्र की, जल धाराएं, R से होता है rainfall, वर्षण, या वर्षण, M से होता है mountain, यानि की पहाण, and S stands for soil, जिसे हम लोग मिट्टी कहते हैं, तो यहाँ पर जलवाई को प्रभावित करने के कारक लिखे हुए हैं, जिनका full form है land forms, इतने कारक हैं जो जलवाई को प्रभावित करते हैं, एक बार फिर से repeat करता हूँ, L से होता है latitude या actions, A से होता है altitude या उचाई, N से होता है nearness from sea, यानि की समुद्र से नज़दी की, D से होता है direction of wind, हवा की दिशार या किस ओर है, F से होता है forest या one, O से होता है oceanic currents, यानि की समुद्र की धाराएं या जल धाराएं, R से होता है rainfall, यानि की version की मात्रा क्या है, M से होता है mountain, जो की पहाड को रखता है stand for, and S stand for soil, यानि की S आपका represent करता है soil को यानि की मिट्टी को, तो इतने factors हैं जो की जलवाई को प्रभावित करते हैं, आशा करता हूँ कि आप इसने note कर लिया होगा, आप हम लोग यहां से आगे मरते हैं अगले topics की और, तो अगला topic क्या है, कह रहा है कि पृत्वी की इसी में थोड़ी चीजां और समझते हैं, कि पृत्वी जब से start हुई है, यानि कि जब से उत्पत्ती हुई, तब से आज तक जो जलवाईू दशाएं हैं, वो लगतार पड़वतित होती रहती हैं, लेकिन पिछले साड़े 6 लाक सालों में, जो हिमनद की वृध्धी हुई है, हिमनद मतलब क्या होता है, जो ice के, य होने से जो नदियां बहती हैं, उनको कहते हैं, हिमनद, उनमें जो वृध्धी हुई है, यानि कि ग्लैशियर में advance and retreat जो होता है, वो साथ चक्र टोटल घटित हुआ है, ठीक है, कितने चक्र घटित हुआ है, साथ चक्र, और जिसमें last ice age से, last ice age लगभग 7000 वर्स पूर्व समाप्थ हुआ है, यानि कि टोटल ग्लैशियर एडवांस्मेंट एंड रिट्रीट हिमनदो के वृधियोंग संकुचन में साथ चक्र घटित हुए है, last ice age लगभग 7000 पहले खतम हुआ, पहले प्रित्वी पर पूरा बर्फ की चादर पड़ी हुई थी, 7000 पहले खतम हुआ, और वहां से जो है, आधुनिक यूग का यह जो सब्विताएं हैं आपकी, Indus Valley Civilization, Mesopotamia की सब्विता, मोहन जो दाडो, ठीक है, इन सबका स्टार्टिंग होता है अब संकेतक क्या है, कि कैसे जानेंगे कि हमारा Climatic Change हो रहा है, कैसे पता चलेगा, किस चीज को, किस Indicator को यह मानेंगे, कि Climatic Change हो रहा है तो Indicators के बारे में बात कर लेते हैं, यानि कि संकेतक, जो यह बताएंगे कि Climatic Change हो रहा है तो हमेशा Science के Experiments होते रहते हैं, जिन्हें उस सेक्टर में काम करना है, IMD के Engineers हैं, मतलब इंडिया में, वो, मतलब Indian Meteorological Department, तो वो जो है, मौसम पूरवा नुमान और इस तरह की घटनाओं को देखता रहता है, और लंबे समय में Climate के बारे में बताता रहता है, वैश्वी कस् पर भी इसे Observe करने के लिए संस्थाएं हैं आपका, तो ऐसे कौन-कौन से इंडिकेटर हैं, जिनको ध्यान में रखकर की ये कहा गया कि Climatic Change जो है बड़े पैमाने पर हो रहा है, तो उसमें दिखा गया कि Global Temperature Rise हो रहा है, कि अगर Earth का Temperature, सपोज करिए, मैं Actual Data नहीं दे र चुका है, यानि कि पहला है Global Temperature Rise, यानि कि वैश्विक तापमान व्रिद्धी, दूसरा क्या है, Warning of Oceans, यानि कि Warming of Oceans, समुद्र के तापमान में व्रिद्धी हो रही है, Shrinking Ice Sheets, Shrinking Ice Sheets, हिम चादर जो होती है, उनमें संकुचन हो रहा है, हिम चादरों में क्या हो रहा है? संकुचन हो रहा है, दिन कर रहा है Glacial Retreat, हिम नदों का पिखलना, Glacial Retreat, हिम नदों का पिखलना, समुद्र तल में व्रिद्धी, यानि कि Sea Level Rise, समुद्र तल में व्रिद्धी, महासागरों का अमली करण, Ocean Acidification, ये भी एक रीजन है, याद रखिएगा, Oceanic Acidification is also an indicator for the climate change, यानि कि महासागरों का अमली करण, चरम घटना है, जैसे सूखा पड़ता है, बाढ़ आता है, सुनामी आता है, और जो Arctic है, वहाँ पर जो है, Ice Decline हो रही है, यानि कि Declining Arctic Ice, तो ये भी एक रीजन है, तो जिसमें आपको याद क्या करना है, examination point of view से, तो Oceanic Acidification is also an indicator for the climate change, या आपको याद करना है, एक बार फिर से देख लेते हैं कि कौन-कौन से संके तक है, तो मैंने बता है, Global Temperature Rise, यानि कि वैश्विक तापन में व्रिद्धी हो रही है, Warming of Oceans, यानि कि समुद्र के तापन में, समुद्र का तापन हो रहा है, Shrinking Ice Sheets, यानि कि हिम चादरों में संकुचन हो रहा है, Glacial Retreat हो रहा है, यानि कि हिम चादरों का हिम नद का पिखलना, Sea Level Rise, समुद्र तल में व्रिद्धी हो रही है, Oceanic Acidification, अर्थात, महसागरों कामली करन हो रहा है, सुखाबाढ, सुनामी जैसी घटनाएं आ रही है, Declining, Arctic Ice, यानि कि Arctic की Ice, वो decline कर रही है, पिखल रही है, कम हो रही है, अब आगे बढ़ते हैं, आशा करता हूँ कि ये चीजे भी आपको, समझ में आई होगी, मैंने इसलिए दो बार revise किया है, चीजों को मैं ऐसा पढ़ाने की कोशिश करता हूँ कि आपको बहुत ज़्यादा ब या कि सर, जो सुदर्शन गुजजर सर है, जो कि आपने दिखा होगा आने अकेडमी पर जिग्राफिकी लेते हैं, उनकी teaching style फॉलो करिए, तो अब exactly तो फॉलो नहीं हो सकता, क्योंकि किसी का copycat नहीं बनना चाहिए, सबका आपना कंगफू होता है, बट उनसे कुछ lectures में, डालने की भर सक कोशिश की है, और आशा करता हूँ, आने वाले lectures में उनकी परिलक्षित होंगी, वो चीज़ें दिखाई भी देंगी, जलवाई परिवर्टन के क्या-कारक है, अब हम लोग पढ़ रहे हैं, जलवाई परिवर्टन के क्या-कारक है, तो क्या-क्या हो स man-made, जिसको बोलते हैं, एंथ्रो-पोजनिक, ठीक है, एंथ्रो-पोजनिक, यह निकि मन-वी-कॉज, ठीक, अब इसमें हम लोग बस समझ लेंगे कि क्या-क्या हो सकते हैं, सौर विकिरण होगा, तो उसमें अगर बिन्नता आ रही है, निकि सोलर रेडियेशन में कोई बिन होता है, तो उससे भी climatic change होते हैं, कहीं पर जौला मुखी फट रही है, volcanic eruption हो रहा है, उससे भी होता है, वामिडल में गैसों का संतुलन जो है, उपर नीचे होता है, उससे भी होता है, माध विपी विस्थापन, यहनि कि continental shift हो रहा है, तो उससे भी problems होती है, मानो जनित में देखेंगे, तो तीवर industrialization कर रहे है, rapid industrialization हो रही है, नगरी करण कर रहे है, संसाधनों काती दोहन करते हैं, वातावरण में CO2 बढ़ा दे रहे है, green house gases बढ़ा दे रहे है, वैश्विक तापन कर रहे हैं किसी भी तरीके से, ओजोन करहास हो रहा है, समताप मंडल में man-made activities के द्वारा, तो ये कुछ topic होते हैं इसमें, मैं ये चीज़ें लिखूंगा भी, लेकिन पहले समझते हैं, सबसे पहले हम इसमें important चीज़ समझ लेते हैं कि सौर विकरण में भेनता, सौर विकरण में भेनता, पहला है, यानि कि प्रिजवी काक्षांसी जुकाओ है, आपको बोलते हैं, वो घड़ता बढ़ता रहता है, कभी जब inclined to earth रहेगी, sorry inclined to sun रहेगी, माली जैसे जुकी हुई है, अब sun यहाँ है, तो ये portion उसके सामने ज्यादा पड़ेगा, rather than ये, तो जब ये portion में आपका माली जै कि हमारी इंडिया ही पड़ता है हमारा, तो यहाँ पर temperature ज्यादा मिलेगा उसको, तो ऐसी इस्थिती में सूर्या तब की मात्रा वहाँ बढ़ गई, और जब opposite हो जाए इसका, यानि कि यही अर्थ घूम करके गई, और इंडिया आपका दूर हो चला गया, यानि कि farthest point में आ गया, ऐसे आ गया, ठिक, थोड़ा ऐसे, तो इंडिया कहीं यहाँ हो गया, सन कहीं यहाँ है, तो यह दूरी पड़ी, यह चीजे नस्दीक पड़ी, ठीक है, तो सूर्या तब कम हो गया, तो इस प्रकार से पहला तो कारण यह है, कि जहाँ पर जो सन का रेडियेशन हो अधिक पड़ रहा है, तो ग्लेसेल जादा मेंट करेगी, फिर एक पूरा चक्र बनाएंगी, जिससे विंड़ फ्लो होती है, तो पहला तो यह करण हो गया, सौर विकरण में भेनता, नेक्स हम लोग देखते हैं, नेक्स कै है, नेक्स है, सौर कलंख चकर, स्वोलर स्पॉर्ट साइकिल, स्वोलर स्पोर्ट साइकिल मैंने बतायते हैं कि सन पर बहुत सारे धब्बे पाया जाते हैं, धब्बे मतलब जहाँ fuel नहीं है ऐसे समझी जहां fuel नहीं है hydrogen hydrogen 2he4 बनाता है helium के परमणू बनाते हैं तो जहां पर fuel नहीं है यानिका hydrogen fuel नहीं है वहाँ पर सौर कलंग की स्थिती पैदा होगी तो सौर कलंग का चक्र होता है कभी बढ़ता है कभी घड़ जाता है कि मतलब कुछ महीने बढ़ेगा फिर घड़ जाएगा कुछ वर्स बढ़ेगा फिर घड़ जाएगा तो जहां पर सौर कलंग की मात्रा बढ़ती है सौर विक्रण की मात अच्छा खासा जो है मेंटर करता है फिर नेक्स इसी में देखते हैं हम लोग ज़ाला मुखी उद्भेदन वलकानिक एुरिप्षन तो आपको पता है कि जोला मुखी से कि जो radiations है यानि कि जो विकिरण है वो प्रत्वी तक आ नहीं पाएंगे आपको पता है कि कोई भी जौला मुखी हुई जो फट गई ठीक है जौला मुखी के एरिप्शन से उस पूरे 25-30 km-40 km के धायरे में कुछ ऐसी स्थिति बन जाएगी कि आपकी sun की radiation डिरेक्टली पर नहीं आगी यानि कि heating की problem जो है वो नहीं होगी जब heat नहीं होगा तो अनी चीज़े प्रभावित हो जाएंगी उससे यानि कि climatic change का reason बनता है फिर आता है भायमंडली गैस संयोजन में प्रिद्धी यानि कि CO2 N2O CH4 जलवाश्प इत्यादी gases जो है उसमें निरंतर परि परिवर्तन के कारण जैसे अध्योगी क्रांती हुई तो मानो जनित बहुत सारी परिवर्तन भी हुए ठीक उसके साथ साथ लास्ट क्या है महादविपी विस्थापन कॉंटिनेंटल शिफ्ट अल्फ्रेड वेगनर महोदे ने दिया था यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ अल्फ्रेड वेगनर ठीक है वेगनर का सिध्धान भी कहा जाता है तो अल्फ्रेड ठीक अल्फ्रेड वेगनर महोदे ने वेगनर वेगनर अल्फ्रेड वेगनर महोदे ने यह कॉंटिनेंटल डिफ्ट थेओरी दी थी और मॉर्गन एक व्यक्ति थे उन्होंने प्लेट विवरत नहीं कि प्लेट टेक्टोनिक थेओरी दी थी इन्होंने क्या दिया था continental drift या continental shift की थोरी दिय थी और एक morgan व्यक्ति थे जिन्होंने दिया था आपका plate tectonic, आपको पता है कि Indian plate, Eurasian plate से टकराई, ठीक है, तो इसी तरह से ये चीजे बताई थी आपके morgan ने, तो continental shift क्या होता है, continental drift theory, continental shift ही होता है कि महादूइप ही विस्थापन होता है, यानि कि पहले सारे महादूइप एक तरह से थे जिसको पैंजिया कहते थे, और जितने महासागर उनको पैंथलासा कहते थे, फिर वो धीरे धीरे जो महादूइप थे वो विखंडित हुए, एक महादूइप दूसरे प्लेटी हुए, यह सब जो एरिया है, यहाँ पर जॉला मुखी निकशेप जम गए, क्योंकि वो जब अफ्रीकन प्लेट के पास पहुची, तो जॉला मुखी उदगार से वहाँ पर, जॉला मुखी परिगटनाओं से, वो मिनरल्स जो वहाँ पर जम गए, उसके बाद इं प्लेट थी, इसमें जाकर टकराती है, और एक नहीं तीन बारी टकराती है, यहाँ पर पामीर का नौट बनता है, पामीर का पठार बनता है, स्वरी, पामीर की गाट बनती है, और वहाँ से यह हमारी हिमाले की तीन शिरेणिया निकलती है, ठीक है, और इधर आपका निकलत इधर कुनलुन शान, तियान शान, ठीक है, तो यह पूरी जो हिमालाई रेंज है, वो यहाँ पर डेवलप होती है, तो कहने का मतलब यह है कि यह टोटल जो थियोरी है, वो Continental Drift थियोरी आती है, फिर प्लेट विवर्तनिक क्या आता है, आज भी जो प्लेटे हैं, यानि कि इ प्लेट कंजोर होती है, वो साबमर्च कर जाती है, जैसे माल लीजे, दो प्लेट से यहाँ पर, ठीक है, यह Continental प्लेट है, यह Oceaniak प्लेट है, तो आपको पता है कि Oceaniak फ्लेट थोड़ी से कंजोर होगी, ठीक है, क्योंकि वो Oceans के नीचे की प्लेट है, थोड़ी सी जोर होती है continental plate थोड़ी से जादा rocky होगी जो थोड़ी जादा मजबूत होगी तो इन दोनों में जब लड़ जाएंगी ये दोनों अगर ये shift करके एक दूसरे पर लड़ती है तो पता है क्या होगा उश्यनिक जो plate होगी वो समर्ज कर जाएगी और continental plate उसके उपर चड़ जाएगी ठीक है तो इस पूरी घटना में जो छोटी सी घटना दिख रही है अगर ये समुद्र के अंदर होती है तो आपकी tsunami आ जाती है अगर ये घटना समुद्र के अंदर होती है तो tsunami आ जाती है अगर ये घटना हाला कि इतनी नहीं होती हो क्यों हलकी सी shift होती है, अगर ये घटना land forms में होती है, तो आपका 7 और 8 रिक्टर का एक अर्थक्वेक आ जाता है, ठीक है, तो ये घटना है जो है, ये भी वायमंडली जलवाय प्रोड़तन के लिए एक बहुत बड़ा कारक है, फिर मानुवी कारकों में क्या आता है, मानुवी कार कारकों में बहुत सारी gases है, ठीक है, जैसे CO2 हो गई, CH4 हो गई, N2O हो गई, ठीक है, फिर इनका क्या होगा, ये सारी gases, heat को absorb करेंगी, rainfall में परिवरतन करेंगी, ठीक है, उसका result क्या होगा, climatic change होगा, उससे क्या होगा, आपका जो agriculture है वो प्रभावित हो जाएगा, ठीक है जो पसुपक्षी या जली पसुपक्षी रहते हैं, उनका अनुकूलन adaptation, अनुकूलन प्रभावित हो जाएगा, ठीक है, उससे क्या होगा, जलवाई प्रभावित होगा, ठीक है, क्रिशी प्रभावित होगी, फिर से, तो ये कुल मिलाकर के manmade एक factor है, मैंने आपको basic चीज कर चुके हैं, बढ़ टेजी से मुसको discuss कर लेते हैं, ये पौधों के लिए निर्मित हरित ग्रिहों, यानि कि Greenhouse में होने लिए परघटना पर आधारित है, ठीक है, अब Greenhouse को एक दूसरे तरह से भी समझते हैं, Greenhouse को इस तरह से भी समझ सकते हैं, कि आपने artificial greenhouses देखे होंगे, जिने greenhouse का आजाता है, उसमें क्या होता है, छोटे-छोटे glass के house बनाते है, जहां पर infrared waves radiation, UV waves radiation, वो sun की light के साथ low wave length volume radiation, entry ले लेती है, उन greenhouses में, रुकिया मैं यहाँ फोटो बनाता हूं इसका, UV, infrared, यह सारी औरक्त किरणे और प्रवैगनी किरणे, यह एक artificial घर बनाया जाता है, शीशे का, जिसमें यह entry ले लेती है, एंट्री लेने के बाद क्या होता है, उसमें उपस्तित जो CO2 होती है, वो उसे निकलने नहीं देती है, यानि कि वो उसे वहाँ से बाहर नहीं जाना देती है, और CO2 जब उसे अब्जार्व कर लेती है, तो उस greenhouse का temperature बढ़ जाता है, और वहाँ पर कुछ ऐसी खेती भी की जा सकती है, जो कि उस climate में या उस weather मे नहीं होती है, जैसे माली जे कि मतर की फसल हुई जो जाड़ों में होती थी, ठीक, या फिर कोई भी ऐसी फसल जो किवल जाड़े में होती थी, लाइक गो भी जाड़े में होता है, ठीक है, और भी बहुत सारी सबजिया है, तो और कुछ ऐसी सबजिया हैं जो आपके गर्म तो आप क्या करोगे जाडों में कुछ green house gases, green house, green houses का निर्मान कर दोगे, शिशे के वह house रहेंगे, जिसमें जब sun की radiation जाएगी, तो उसको trap कर लेगा और total temperature increase कर देगा, तो ऐसी स्थिती में गर्मी की फसलें भी जाडे में उगाई जा सकती है, वो green house एक ऐसा माध्यम बन सकता है और बनता है, ठीक है, लेकिन green house total क्या होता है, वो मैंने आपको बता है, effect क्या होता है, जब धर्ती के साथ ही ऐसा हो रहा है, यानि कि परावर्ति द्विक्रेंट, जब returning जो radiation है, या infrared के रूप में, जब वातावरण में gases में जो धूल के कड़ होते हैं, उसमें जलवाश में रह जाते हैं, और वो उन्हें अवशोशित करके, पूरी पृत्वी पर एक आवरण जैसा structure देता है, तो यह जो है green house कहलाता है, पूरे अर्थ के लिए, और इस परिघटना में, जो अर्थ का temperature है, उसमें लगभग 15 degree ऐसा मानते है, कि सताखता 15 degree बनाए रखा जा सकता ह यानि कि मान लेजे कि जाड़े में temperature 4 degree centigrade होगा धरती का, लेकिन green house के मदद से हम 15 degree centigrade तक maintain कर सकते हैं, अब आता है आपका, gases कौन कौन सी होती है, gases आपकी होती है, जैसे जलवाश्प हो गया, ध्यान दीजेगा इसको, कौन कौन सी green house gas है, जी एच जी, green house gas, water vapor, carbon dioxide, CH4, nitrous oxide, sorry, nitrogen dioxide, नहीं, nitrous oxide, और fluoronated gases, fluoronated gases, जलवाश्प क्या करता है, यह आपको पता ही है, ठीक है, CO2 सबसे ज़्यादा green house gas के लिए responsible है, फिर methane responsible है, nitrous oxide आपको पता है कि यह trace gas होती है, nitrous oxide जो होती है, trace gas होती है, 5% से 10% बढ़ रही है, यह ozone hole में depletion के लिए भी ज़रूरी है, nitrous oxide को हम लोग harsh gas, इनकी laughing gas कहते हैं, ठीक है, CO2 की तुलना में, 2500 गुना, यह अधिक problematic है, तो इस तरह की कुछ चीजे होती है, कुछ देर से मैं कुछ चीजे बताया, और मैं जो है, mute रखा हुआ था, मैं बता रहा था कि fluorinated gases जो होती है, उसमें आती है, HF6, मुझे exactly clear नहीं, मैंने कहा तक बताया था, बट मैं बता रहा था कि CFC, जो chlorofluorocarbons है, उसमें 1, 2, यहनि कि 12, 11, और 22, यह सारी कुछ इंट्रोडूस में लगभग 100 साल पहले, लगभग 50 साल पहले आसा, मोटी-मोटा मान लेजे, 50 के दशक के आसपास में, ऐसे तो आई यह 100 साल पहले, मतलब लास्स अताबदी में ही यह आई है, और 1992, कोपेनहेगन समिलन में यह कहा गया, कि CFC जितनी भी हैं, उनके प्रयोग को बंद करिये, क्योंकि Montreal Protocol में यह कहा गया था, कि आपका प्रॉब्लम हो रही है, ओजोन को, ओजोन जो परत है, उनमें छिंडता आ रही है, तो fluorinated gas के बारे में मैंने डिसकस किया है, मैंने का है HFC होती है, जो hydrogen और fluorine के संयोग से बनती है, बहुत यहां निकारक gas है, उसके बाद आती है, आपकी PFC आती है, पर fluorocarbon बोला जाता है इसको, जो कि आपके, जो आपका वो है, क्या बोलते हैं कि semiconductor से, उनके उत्पादन में यह निकलती है, और दीरकाल तक जो आपके bundle में बनी रहती है, लेकिन सबसे खतरनाक दो gases के बारे मैंने बताया, पहले मैंने बताया, SF6 यानि कि sulfur hexafloride, यह जो gas है, IPCC ने कहा है, IPCC ने कहा है, देखिए आप लिखा हुए, IPCC ने कहा है, यह बहुती powerful GHG है, यह निकि green house gas है, यह most powerful GHG है, यह 23,900 गुना ज्यादा हनिका रखे हैं, आपर X का मतलब होता है, गुना 23,900 गुना ज्यादा हनिका रखे हैं, आपके CO2 से, और यह लगभग 32,900 साल जो है, आपके वैमंडल में रहती है, उसकी अलावा, आपकी जो दूसरी GHGES है, जिसका नाम NF3, नेट्रोजन ट्राइफ फ्लोराइड, यह भी CO2 से 17,200 गुना ज्यादा हनिकारक है, और यह लगभग 7,400 वरस तक रहती है, तो इसका नोट्स मैं आपको प्रोवाइड कर दूँगा, एक चार्ट प्रोवाइड कर देना हूँ आपको, ठीक है, आप उन्चीजों को देखके समझ लीजेगा, आज के लिए इतना ही धन्यवाद,